हेलो दोस्तो आज हम चटपटी भरबा भींडी बनाने वाले हैं और ये वीडियो को लास तक जरूर देखेगा बहुत जादा अच्छी रेसिपी है ये और मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चलिए स्टार्ट करते हैं ये मैंने 500 ग्राम भिंडी ले लिया है और इनको अच्छे से बोश कर लिया है और मैंने इनको पोच लिया है अब इनको हम दोरों साइट से कट कर लेते हैं और बीच में से चीरा लगा लेते हैं इस तरीके से सारी भिंडी को में इसी तरह से कट कर लेते हैं यह मैने सारी भिंडी को कट कर लिया है अब भिंडी का जो मसाला है बो तयार कर लिते हैं सबसे पहले मैं धनिया पाउडर लोंगी यह मने धनिया पाउडर लिया है अब इसके अंदर अब इसमें हम हल्दी पाउडर डाल देंगे और लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और ये मैंने नमक डाल दिया है और ये लहसुन का पेस्ट डाल देंगे ये मैंने मार्केट का पेस्ट यूज नहीं किया है ये मैंने घर का ही बनाया है और इसमें थोड़ी सी खटाई डाल मैं नहीं मसाले को मिक्स कर लिया है आप ले में अच्छे कर लिया है अब इसको भिंदी में अच्छे से भर लेंगे हम मसाले को अच्छे से भींडि में भरेंगे टेस्ष अच्छा हैगा जिससे हमारी भींडी में सारी भींडी निया है अब इसमें हम ओल टाल तेगे ओविल हम थोड़ा जादा यूज़ करेंगे यह हमारा ओविल गरम हो चुका है अब इसमें हम सौफ डाल देंगे सौफ से फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा हमारी भिंडी में अब इसमें हमारी भिंडी को डाल देंगे यह मैं भिंडी को डाल देती हूं यह बिंडी को मैंने ही मिला लिया है अब दो मिनट तक हम ऐसी ही पकाएंगे और फिर हम इसको ढग देंगे यह दो मिनट हो गए है बिंडी को अब हम इसको ढग देंगे और बीच-बीच में हम चेक करती रहेंगे एक बार देख लेते हैं हमारी बिंडी को ये देखिए अभी दो मिनट हमें और लगेगी पकने में फिर हमारी एकदम तयार हो जाएगी बिंडी विफिट से हम इसको ढग देते हैं दो मिनट तक अब हम देख लेते हैं हमारी बिंडी बन गई है नहीं यह देखिए बिल्कुल तयार हो चुकी है हमारी बिंडी कि अब हम भींडी को सर्व कर लेते हैं यह देखी कि इतनी जादा टेस्टी लग रही है बिल्कुर मसाले से लिप्टी हुई है बिल्कुर यह मैंने भींडी को निकाल लिया है अगर मेरी वीडियो अपको पसंद आये तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं थैंक यू दोस्तो